अगर तुम एक बॉटल को लो और उसके ऊपर से एयर ब्लो करो, कुछ ऐसे, तो तुम्हें बॉटल के अंदर से एक लाउड साउंड सुनाई देने वाली है। मेरे पास एक बॉटल है, सुनो कुछ ऐसी साउंड आती है। अब तुम सोच रहे होगे कि ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि बॉटल के अंदर एक स्टैंडिंग वेव जनरेट हो रही है और इसका कुछ रिलेशन है रेजोनेंस के साथ। तो आओ इन्हीं के बारे में पढ़ते हैं इस वीडियो में। तो मेरे पास यहाँ पे एक बॉटल का सिंपल सा मॉडल है। ये देखो, ये बॉटल का ये हो गया ओपन एंड और ये हो गई बॉटल की क्लोज्ड एंड। अब बॉटल के अंदर होने वाले हैं एयर के कुछ मॉलिक्यूल्स। अब देखो, मैं ब्लो करने वाला हूं एयर यहां से ऐसे, तो क्या होगा कि ये एयर के मॉलिक्यूल्स ये ऑसिलेट करना चालू कर देंगे अपनी पोजीशन के अबाउट। लेकिन देखो, ये जो आखिरी वाले एयर के मॉलिक्यूल्स हैं ये तो फंसे हुए हैं, यहाँ पे तो बॉटल की क्लोज्ड एंड है, तो ये तो कहीं ऑसिलेट कर ही नहीं सकते हैं। जैसे ही ये ऑसिलेट करेंगे ये इस क्लोज्ड एंड से टकरा जाएंगे और अपनी सारी एनर्जी लूज कर देने वाले हैं। लेकिन अगर तुम इन मॉलिक्यूल्स को ध्यान से देखो तो इनके पास तो बहुत सारी जगह है, तो यानी कि ये बहुत ज़्यादा ऑसिलेट करने वाले हैं। और वैसे ही बीच वाले मॉलिक्यूल्स ये थोड़ा कम कम ऑसिलेट करते जाएंगे। तो यही दिखाने के लिए मेरे पास एक एनिमेशन है। देखो कैसे यहाँ पे एंड वाले मॉलिक्यूल्स बिल्कुल भी ऑसिलेट नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन इस एंड वाले ओपन एंड के पास वाले मॉलिक्यूल्स ये बहुत ज़्यादा ऑसिलेट कर रहे हैं और बीच वाले मॉलिक्यूल्स ये थोड़ा कम कम ऑसिलेट कर रहे हैं। तो ये तो हो गई एक बॉटल की बात जिसकी एक एंड ओपन थी और एक एंड क्लोज थी। अब हो सकता है कि तुम्हारे पास कोई ऐसी चीज हो जिसकी दोनों एंड्स ओपन हो, जैसे कि ले लो एक पाइप, पाइप की दोनों एंड्स ओपन होती हैं। अब अगर इसके ऊपर भी तुम एयर को ब्लो करोगे ना तो इसके अंदर से तुम्हें एक लाउड साउंड सुनाई देने वाली है। इसके अंदर भी रेजोनेंस होगा और इसके अंदर भी स्टैंडिंग वेव्स क्रिएट होने वाली है। अब उसके बारे में डिटेल में समझते हैं। तो इसे मैं हटा देता हूं और यहां पे मेरे पास है एक पाइप का सिंपल सा मॉडल। अब देखो पाइप की ये दोनों एंड्स ये ओपन एंड्स हैं। अब पाइप के अंदर होने वाले हैं एयर के मॉलिक्यूल्स। अब इसके ऊपर अगर मैं हवा को ब्लो करूं ऐसे तो ये एयर के मॉलिक्यूल्स ये ऑसिलेट करने लग जाएंगे। अब देखो ये वाली लेयर जो कि ओपन एंड के पास है, इसके पास तो बहुत ही खाली जगह है, तो यानी कि ये बहुत ज़्यादा ऑसिलेट करने वाली है। सिमिलरली ये वाली लेयर भी, ये भी ओपन एंड के पास है, तो ये भी बहुत ज़्यादा ऑसिलेट करने वाली है। लेकिन ये बीच वाली बेचारी लेयर ये तो फंसी रह जाएगी, ये बिल्कुल भी ऑसिलेट नहीं करेगी। अब उसे समझने के लिए एक एनिमेशन देखते हैं। देखो कैसे ओपन एंड के पास वाले एयर के मॉलिक्यूल्स ये बहुत ज़्यादा ऑसिलेट कर रहे हैं और बीच वाली लेयर ये बिल्कुल भी ऑसिलेट नहीं कर रही है, और इन दोनों के बीच की जो एयर के मॉलिक्यूल्स हैं ये थोड़ा थोड़ा ऑसिलेट कर रहे हैं। अब इसी को हम कहते हैं स्टैंडिंग वेव्स, न कि मूविंग वेव। क्योंकि देखो जब नॉर्मल मूविंग वेव की बात हो रही थी तो उसमें एक कंप्रेस रीजन बन रहा था और ये कंप्रेस रीजन ये कुछ ऐसे कुछ वेलोसिटी के साथ आगे की तरफ मूव कर रहा था ऐसे।
लेकिन यहाँ स्टैंडिंग वेव के केस में यहाँ तो कुछ कंप्रेस रीजन आगे की तरफ मूव करता हुआ नहीं दिख रहा है। यहाँ पे तो वेव एक जगह पे ही डांस कर रही है। ये देखो जो बीच का लेयर है जो कि मूव नहीं कर रहा है, जो कि बिल्कुल भी ऑसिलेट नहीं कर रहा है, ये तो यहीं का यहीं है, ये तो आगे जाता हुआ दिख ही नहीं रहा है यार। तो आओ अब इन पार्टिकल्स के मोशन को मैथमेटिकली डिस्क्राइब करते हैं। तो मैं यहाँ पे कुछ लाइंस ड्रॉ करने वाला हूँ जो कि इन पार्टिकल्स के इक्विलिब्रियम पोजीशन को दिखाता है। इसका मतलब कि ये हो गया कि पाइप में एयर ब्लो करने के पहले ये एयर के मॉलिक्यूल्स जो कि इस पाइप के अंदर हैं, ये नॉर्मली इस इक्विलिब्रियम पोजीशन पे थे, और जैसे ही मैंने एयर को ब्लो कर दिया तो ये पार्टिकल्स ये ऑसिलेट करने लगेंगे इस इक्विलिब्रियम पोजीशन के अबाउट। तो देखो ब्लो करने के पहले पार्टिकल्स अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन पे थे, और जैसे ही मैंने ब्लो किया उसके कुछ टी सेकंड के बाद, मान लो कुछ समय के बाद, पार्टिकल्स ये इतनी दूर पहुंच गए अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन से। देखो ये वाली पार्टिकल, ये इसकी पोजीशन थी यहाँ पे इक्विलिब्रियम पोजीशन, और ये अब इतनी दूर आ चुका है यहाँ पे। सिमिलरली ये वाला पार्टिकल ये अपने इक्विलिब्रियम से इतना दूर आ चुका है, ये वाला पार्टिकल थोड़ा कम दूर आया है, ये थोड़ा और कम दूर, और ये तो खैर मूव ही नहीं किया, ये तो अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन पे ही है, ये तो ऑसिलेट नहीं कर रहा है। सिमिलरली ये पार्टिकल ये थोड़ा सा दूर गया है, ये थोड़ा और ज़्यादा, ये थोड़ा और ज़्यादा, और ये पार्टिकल जो कि ओपन एंड के पास था ये सबसे ज़्यादा दूर गया है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा ऑसिलेट करने वाला है। अब आओ इनके डिस्प्लेसमेंट को एक ग्राफ पे प्लॉट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक्सिस बना रखी है, ये हो गई मेरी एक्स एक्सिस और ये हो गई मेरी वाई एक्सिस। देखो एक्स एक्सिस पे मैं दिखा रहा हूँ इन पार्टिकल्स की इक्विलिब्रियम पोजीशन, ये कितना दूर है इस ओपन एंड ऑफ ट्यूब से। इस ओपन एंड ऑफ ट्यूब से ये इक्विलिब्रियम पोजीशन कितना दूर है इसे मैं दिखा रहा हूँ एक्स एक्सिस पे, और वाई एक्सिस पे मैं दिखा रहा हूँ कि पार्टिकल्स कितना डिस्प्लेस्ड हैं अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन से। देखो फॉर एग्जांपल अगर मैं इस पार्टिकल की बात करूं तो देखो इसका इक्विलिब्रियम पोजीशन तो खैर यहीं पे था, ओपन एंड पे ही, तो यानी कि x is equal to zero पे, और ये डिस्प्लेस है लेफ्ट डायरेक्शन में। अब देखो लेफ्ट डायरेक्शन में ये मैक्सिमम डिस्प्लेस्ड है। अब लेफ्ट डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट इसे तो हम रिप्रेजेंट करते हैं नेगेटिव साइन से, और राइट डायरेक्शन के डिस्प्लेसमेंट को पॉजिटिव साइन से। तो यानी कि ये पार्टिकल ये नेगेटिव डायरेक्शन में डिस्प्लेस्ड है मैक्सिमम अमाउंट से, यानी कि x is equal to zero पे यहाँ हमारे ग्राफ का पॉइंट आने वाला है कुछ नेगेटिव डायरेक्शन में, और क्योंकि ये मैक्सिमम है तो इसे मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ, यहाँ कहीं बना देते हैं मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। अब देखो वैसे ही अगर मैं इस पॉइंट की बात करूं तो इसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन ये तो यहाँ पे है, इतनी दूर है ये ओपन एंड से, और ये डिस्प्लेस्ड है लेफ्ट डायरेक्शन में, और ये थोड़ा सा डिस्प्लेस्ड है, तो यानी कि इसके डिस्प्लेसमेंट में अगर ग्राफ पे बनाऊं तो कहीं यहाँ पे आने वाली है। देखो नेगेटिव डायरेक्शन में ये यहाँ पे कुछ आएगी। और अगर इस पार्टिकल की बात करें तो ये तो बिल्कुल भी डिस्प्लेस्ड ही नहीं है अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन से, इसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन हो जाएगी यहाँ पे और इसकी डिस्प्लेसमेंट है जीरो, तो यानी कि यहाँ पे पॉइंट आने वाला है। अब सिमिलरली मैं अगर इस पॉइंट की बात करूं जो जिसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन यहाँ ओपन एंड पे थी, तो देखो इसका एक्स पोजीशन ये तो इतना दूर होने वाला है इस ओपन एंड से इतना दूर, और ये डिस्प्लेस है राइट डायरेक्शन में मैक्सिमम अमाउंट, यानी कि इसकी डिस्प्लेसमेंट हो जाएगी पॉजिटिव, यानी कि ग्राफ पे इसका पॉइंट आने वाला है। ये हो गई एक्स की पोजीशन यहाँ पे, और इसकी डिस्प्लेसमेंट है मैक्सिमम पॉजिटिव, यानी कि ऊपर के डायरेक्शन में कहीं यहाँ पे होने वाली है इसकी पॉइंट। तो अगर मैं इन सारे पॉइंट्स को ज्वाइन करके ग्राफ को ड्रॉ करूँ तो मेरी ग्राफ कुछ ऐसी आने वाली है। ये ग्राफ, ये एक स्टैंडिंग वेव का ग्राफ है, न कि मूविंग वेव का ग्राफ। अब जैसे कि मूविंग वेव समय के साथ साथ आगे मूव करते हुए दिखती है, वैसे ही उसकी ग्राफ भी आगे मूव करती हुई दिखेगी। लेकिन जैसे कि स्टैंडिंग वेव ये समय के साथ साथ एक ही जगह पे स्टैंड करके डांस करती हुई दिखती है ना, वैसे ही उसकी ग्राफ भी एक ही जगह पे खड़े होकर डांस करती हुई दिखेगी। आओ इसे समझते हैं। तो देखो, ये जो ग्राफ मैंने ड्रॉ किया है ये एक पर्टिकुलर टाइम इंस्टेंस पे ड्रॉ किया है। अब अगर मैं समय को थोड़ा आगे बढ़ाऊं तो ये पार्टिकल्स ये अब और डिस्प्लेस होने वाले हैं। देखो ये पार्टिकल ये तो अपने इक्विलिब्रियम से मैक्सिमम डिस्प्लेस हो गया था लेफ्ट डायरेक्शन में, अब ये वापस आना चालू करेगा। तो क्या होगा कि थोड़े समय बाद ये पार्टिकल यहाँ थोड़ा पास में आ जाएगा, ठीक है। तो यानी कि इसकी डिस्प्लेसमेंट ये अब थोड़ी कम नेगेटिव हो गई, यानी कि ये वाली पॉइंट ये थोड़ी सी ऊपर शिफ्ट हो जाने वाली है। मान लो कि कहीं यहाँ पे ये शिफ्ट हो जाएगी, यहाँ पे। अब इस पॉइंट की अगर मैं बात करूँ तो ये तो हमेशा यहीं पे रहने वाला है, ये तो बिल्कुल भी डिस्प्लेस नहीं होगा अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन से, तो ये तो अभी भी यहीं पे रहेगा। और अगर मैं इस पॉइंट की बात करूँ तो अब देखो ये पार्टिकल यहाँ पे था, अब ये भी थोड़ा सा वापस आ चुका होगा अपने इक्विलिब्रियम की तरफ, यानी कि लेस पॉजिटिव, यानी कि ये पॉइंट अब ये यहीं यहाँ पे आ जाएगा। तो अगर मैं इन सारी पॉइंट्स को ज्वाइन करके अपना ग्राफ बनाऊँ तो कुछ समय बाद मेरा ग्राफ ऐसा दिखने वाला है। और फिर वैसे ही अगर मैं थोड़ा और समय वेट करूँ तो ये पार्टिकल ये थोड़ा और पास आ जाएगी इक्विलिब्रियम के, और ये वाली पॉइंट ये थोड़ा और ऊपर बढ़ जाएगी और ग्राफ कुछ ऐसा दिखेगा। अब अब थोड़ा समय अगर और हम वेट करें तो सारी पार्टिकल्स वापस से अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आ जाने वाली है और मुझे ग्राफ एक फ्लैट लाइन दिखने वाली है, कुछ ऐसे। और अगर थोड़ा समय और वेट करूँ तो ये पार्टिकल जो कि अभी नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट में था ये अब राइट जाने लगेगा और डिस्प्लेसमेंट इसकी पॉजिटिव होने लगेगी, यानी कि ग्राफ पे ये वाला जो पॉइंट है ना ये अब पॉजिटिव ऊपर के डायरेक्शन में बनने लगेगा। तो ग्राफ में ना कुछ ऐसे आने लगेगा। और वैसे ही ये वाला पॉइंट, ये वाला जो पार्टिकल है ना ये इक्विलिब्रियम पे आके अब वापस लेफ्ट जाने लगेगा, तो इसकी डिस्प्लेसमेंट अब नेगेटिव हो रही है और ग्राफ का पॉइंट नीचे बन रहा है। सिमिलरली अगर मैं थोड़ा और वेट करूँ तो ग्राफ कुछ ऐसे बन जाएगा, यानी कि तुम्हें दिख रहा होगा कि समय के साथ साथ ये ग्राफ, ये ग्राफ डांस कर रही है ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे, और ये आगे नहीं बढ़ रही है, क्योंकि देखो ये बीच वाला पॉइंट ये तो यहीं का यहीं है समय के साथ साथ ही। अब इसे दिखाने के लिए मेरे पास एक एनिमेशन है, देखो कैसे ग्राफ एक ही पोजीशन पे डांस कर रही है ऊपर नीचे और ये आगे बढ़ती हुई नहीं दिख रही है। तो इसे बोलते हैं स्टैंडिंग वेव। वैसे तो इसे डांसिंग वेव बोलना चाहिए था, लेकिन चलो इसका नाम स्टैंडिंग वेव ही रख दिया गया है। अब आओ इसके बारे में कुछ छोटी-छोटी नोट करने वाली बातें देखते हैं। देखो इस ग्राफ का ये वाला पॉइंट जो कि ऑसिलेट नहीं कर रहा है, बिल्कुल भी डिस्प्लेस नहीं हो रहा है, इसे हम एक नया नाम देते हैं। इसे हम कहते हैं नोड।
N O D E node. और ये वाला पार्ट जो कि बहुत ही ज्यादा ऑसिलेट कर रहा है, सबसे मैक्सिमम डिस्प्लेस हो रहा है, और ये वाला पार्ट भी, इन्हें हम कहते हैं एंटी नोड। एंटी नोड यानी कि नोड के ऑपोजिट। अब देखो यहाँ वैसे ये पार्टिकल्स ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे थे, लेकिन ग्राफ पे हमने इन डिस्प्लेसमेंट को दिखाया है वर्टिकल डायरेक्शन में। तुम ये मत समझ लेना कि पार्टिकल्स वर्टिकल डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं हो रहा है। तो देखो हमने अभी तक इन पार्टिकल्स के डिस्प्लेसमेंट को समझा ग्राफिकली, अब आओ इनको मैथमेटिकली भी समझते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी जगह बना लेता हूँ। तो ये हो गई मेरी ट्यूब। मान लेते हैं कि इस ट्यूब की लंबाई ये कुछ दी हुई है हमें एल मीटर्स, ये लेंथ हमें दी हुई है एज एल मीटर्स, और इसके अंदर बन रही है ये वाली स्टैंडिंग वेव। तो आप पता लगाते हैं कि इस स्टैंडिंग वेव का कितना हिस्सा मेरी ट्यूब के अंदर है, कितना वेवलेंथ का पोर्शन बन रहा है मेरी ट्यूब के अंदर। तो यहाँ पे मेरे पास एक साइड में ग्राफ है इसके लिए। देखो ये ग्राफ ये स्टार्ट हो रही है मैक्सिमम नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट, फिर मैक्सिमम पॉजिटिव और फिर मैक्सिमम नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट तक ये जा रही है। तो यानी कि ये हो गई पूरी एक साइकिल। ये यहाँ पीक टू पीक डिस्टेंस अगर हम कैलकुलेट करें तो ये आ जाएगा एक वेवलेंथ के बराबर, एक लैम्डा के बराबर। लेकिन हमारे पास जो ट्यूब में ग्राफ है ये तो केवल यहीं से यहीं तक जा रही है, यहाँ से यहाँ तक। तो ये तो हो गई आधी साइकिल, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी ये बराबर होने वाली है लैम्डा बाई टू के, हाफ वेवलेंथ के। तो मैं कह दूँगा कि मेरी ट्यूब के अंदर बन रहा है half wavelength of standing wave, यानी कि मैं लिख सकता हूँ कि मेरी ट्यूब के अंदर एल ये बराबर है अभी अभी लैम्डा बाई टू के। तो यहाँ से मेरे पास आ जाएगा कि इस स्टैंडिंग वेव की वेवलेंथ ये बराबर हो गई लैम्डा इज इक्वल टू, यहाँ पे मैं अगर दोनों साइड टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास आ जाएगा यहाँ से टू गायब और यहाँ पे आ जाएगा टू एल। तो इस स्टैंडिंग वेव की वेवलेंथ हो जाएगी two into length of tube के बराबर। तो ये हमारे पास आ गया एक स्टैंडिंग वेव जो कि मेरी ट्यूब के अंदर बनेगा, उसकी वेवलेंथ होने वाली है बराबर twice the size of length of tube के। और इस वेवलेंथ को हम बोल देते हैं फंडामेंटल वेवलेंथ। और इसे हम फंडामेंटल वेवलेंथ इसलिए बोलते हैं क्योंकि जब तुम इस ट्यूब के ऊपर हवा ब्लो करोगे तो इस ट्यूब के अंदर बहुत सारी स्टैंडिंग वेव्स जनरेट होने वाली है, अलग-अलग वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी की। लेकिन इन सारी स्टैंडिंग वेव्स की वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी हमारे इस फंडामेंटल वेव की वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी की मल्टीपल होने वाली है, इसलिए इसे हम फंडामेंटल वेवलेंथ बोलते हैं। अब तुम ये सोच रहे होगे कि और कौन-कौन सी वेवलेंथ की स्टैंडिंग वेव जनरेट हो सकती है मेरी इस ट्यूब के अंदर। तो देखो, एक ओपन ट्यूब के अंदर स्टैंडिंग वेव जनरेट करने का बस एक ही क्राइटेरिया होता है, और वो ये कि ओपन एंड्स पे हमेशा बनना चाहिए एंटी नोड। और ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ के जो पार्टिकल्स हैं ना, इनके पास बहुत सारी जगह है मूव करने के लिए, इसलिए इनकी मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होने वाली है हमेशा। तो यहाँ पे हमेशा एंटी नोड ही रहने वाला है। तो यहाँ देखो फंडामेंटल वेव के केस में यहाँ और यहाँ पे तो एंटी नोड थी, लेकिन बीच में था नोड, यानी कि नो डिस्प्लेसमेंट का पोजीशन। यहाँ के पार्टिकल बिल्कुल भी डिस्प्लेस नहीं हो रहे हैं। अब देखो एक और स्टैंडिंग वेव बनेगी जिसके लिए यहाँ और यहाँ पे तो एंटी नोड होंगे, लेकिन बीच में होंगी दो नोड्स।
देखो यहाँ पे इस वेव के लिए ये यहाँ पे है एक एंटी नोड और यहाँ पे है एक एंटी नोड, बीच में भी वैसे यहाँ पे एक एंटी नोड बन रहा है, लेकिन अब अगर तुम नोड्स को ध्यान से देखो तो यहाँ पे हो गया एक नोड और यहाँ पे हो गया एक और नोड। तो ये होने वाली है हमारी सेकेंड स्टैंडिंग वेव। अब आप पता लगाते हैं कि इस वेव का कितना वेवलेंथ हमारी ट्यूब के अंदर है। तो देखो ये स्टार्ट हो रही है इस पोजीशन से, फिर ये जा रही है मैक्सिमम और फिर जीरो और फिर ये मिनिमम, यानी कि यहाँ पे एक कंप्लीट साइकिल पूरा हो रहा है। यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी, एक पीक से दूसरे पीक की दूरी, ये बराबर होने वाली है एक वेवलेंथ के। तो मैं लिख सकता हूँ इस बार लेंथ ऑफ द ट्यूब ये बराबर है एक वेवलेंथ के, इसे कह देते हैं लैम्डा टू। तो यानी कि लैम्डा टू सेकेंड वेव की वेवलेंथ ये बराबर होगी लेंथ ऑफ द ट्यूब के। अब इसे यहाँ लिख लेते हैं lambda two is equal to L, और इसे हम कहते हैं सेकेंड हार्मोनिक। तो ये तो हो गई second harmonic of standing wave. अब ऐसे बहुत सारी स्टैंडिंग वेव बनने वाली है। और एक बार third harmonic of standing wave इसको भी देख लेते हैं। तो देखो स्टैंडिंग वेव अगर ओपन पाइप्स के अंदर बन रही हो तो बस एक ही क्राइटेरिया है कि ओपन एंड्स पे एंटाई नोड्स होने चाहिए और बीच में कहीं पे भी नोड्स होने चाहिए। तो देखो यहाँ पे फंडामेंटल वेव के लिए यहाँ पे बीच में एक ही नोड था, सेकंड हार्मोनिक के लिए दो नोड्स, अब थर्ड हार्मोनिक के लिए बीच में तीन नोड्स होने वाले हैं और यहाँ पे ओपन एंड्स पे एंटाई नोड्स होंगे। तो हमारी कर्व कुछ ऐसे आने वाली है। देखो बीच में एक नोड, दो नोड और तीन नोड। यहाँ पे एंड पॉइंट्स पे हमें दिख रहे हैं एंटाई नोड्स क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होने वाला है। और ये हो गया पहला नोड, ये मैं यहाँ लिख लेता हूँ, पहला नोड, ये दूसरा नोड और ये तीसरा नोड। अब आप एक बार ये देख लेते हैं कि इस पर्टिकुलर थर्ड हार्मोनिक की कितनी वेवलेंथ हमारी ट्यूब के अंदर फिट आ रही है। तो देखो यहाँ पे मैंने रेफरेंस ग्राफ बना रखा है ना, तो यहीं पे ड्रॉ करते हैं। ये हमारी ग्राफ इस बार ऊपर जा रही है मैक्सिमम, फिर ये मिनिमम और फिर मिनिमम से ये फिर से ऊपर जा रही है मैक्सिमम तक और यहाँ जाके ये रुक जा रही है। ये देखो ऐसे मिनिमम और फिर मैक्सिमम यहाँ पे जाके रुक जा रही है। तो यहाँ से यहाँ ये तो हो गया दो, एक पीक के बीच की दूरी, एक पीक से एक पीक के बीच की दूरी, ये तो हो गया एक कंप्लीट वेवलेंथ। फिर यहाँ से यहाँ ये हो गया आधा वेवलेंथ, यानी कि lambda plus lambda by two, यानी कि थ्री लैम्डा बाई टू। इस बार हमारी ट्यूब के अंदर फिट हो रहा है थ्री लैम्डा बाई टू। तो इसे मैं लिखूंगा lambda L is equal to three lambda by two और ये है लैम्डा थ्री। तो इससे मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ इस थर्ड हार्मोनिक की वेवलेंथ लैम्डा थ्री ये बराबर हो जाएगी, अगर दोनों साइड में मल्टीप्लाई कर दूं टू बाई थ्री से तो ये यहाँ से कैंसिल और यहाँ पे आ जाएगा two by three, two L by three. ये हो गया हमारा third harmonic. Lambda three is equal to two L by three, this is third harmonic.
यानी कि ये वाली स्टैंडिंग वेव, इसकी वेवलेंथ बराबर होने वाली है टू एल बाई थ्री, जहाँ पे एल हो गया पाइप की लंबाई। अब देखो ऐसे कर करके तुम fourth harmonic, fifth harmonic, sixth harmonic सबकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन वैसे तुम्हें उतना करने की जरूरत है नहीं। यहाँ पे हमें एक पैटर्न दिख रहा है। देखो लैम्डा टू एल हो सकता है या फिर एल या फिर टू एल बाई थ्री। अब मैं तुम्हें एक पैटर्न दिखाता हूँ। ये टू एल को मैं लिख सकता हूँ टू एल बाई वन और ये एल को मैं लिख सकता हूँ टू एल बाई टू, है ना, और यहाँ पे लैम्डा थ्री, ये है two L by three, two L by one, two L by two, two L by three. इसका मतलब ये हो गया कि जो स्टैंडिंग वेव होंगी ना इस ट्यूब के अंदर, उनकी वेवलेंथ ये बराबर होने वाली है टू एल बाई एन के, जहाँ पे एन ये कोई से भी इंटीजर हो सकती है, वन या फिर टू या फिर थ्री या फिर डॉट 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 डॉट, ठीक है। तो अब ऐसे तुम एन की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते जाना और तुम्हारे पास ये वेवलेंथ आती जाएगी स्टैंडिंग वेव्स की। अब आओ एक बार रिकैप कर लेते हैं। हमने देखा कि अगर तुम एक ओपन एंड की पाइप लो जो कि दोनों साइड से ओपन हो और उसके ऊपर हवा को ब्लो करो तो फिर तुम्हें एक लाउड साउंड सुनाई देगी पाइप के अंदर से। और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि पाइप के अंदर स्टैंडिंग वेव्स जनरेट हो रही हैं, बहुत सारी स्टैंडिंग वेव्स जनरेट हो रही हैं। फिर हमने एक फॉर्मूला डिराइव कर लिया जिसकी मदद से तुम उन सारी स्टैंडिंग वेव्स की वेवलेंथ को कैलकुलेट कर सकते हो। और ये फॉर्मूला था wavelength of standing wave in open pipe is equal to two L by N, जहां पे एल हो गई पाइप की लंबाई और एन कोई सा भी इंटीजर हो गया। अगर तुम एन वन डालोगे तो तुम्हारे पास आएगा फंडामेंटल वेवलेंथ, और अगर एन टू डालोगे तो तुम्हारे पास आएगी सेकंड हार्मोनिक, थ्री के लिए third harmonic and so on.